नमस्कार, मैं हूं sukriti roy चैटर्जी और Boldsky में आप सभी का स्वागत है। कई बार भोजन करने के बाद खाना गले में आने जैसा महसूस होता है। इसे हियेटल हर्निया कहते हैं। ये दिक्कत युवावस्था के बाद ही होती है। इससे भोजन नली और पेट को जोड़े रखने वाले वॉल्व कमजोर हो जाते हैं। इस कारण पेट का कुछ भाग भोजन नली में आ जाता है, जिससे खाना भी ऊपर की ओर आता है। एक्सपर्ट्स की माने तो अधिक वजन और उम्र के अलावा अनुवांशिक डायबिटीज, लंबे वक्त से खांसी की दिक्कत और धूम्रपान करने वालों का वॉल्व कमजोर हो जाता है। गर्भावस्था के दौरान भी पेट पर ज्यादा फैट जमा होने से इस रोग की आशंका बढ़ जाती है। वहीं इस दौरान सीने में जलन, खाना ऊपर आना, अनिद्रा, बेचैनी और एसिडिटी जैसा लक्षण नजर आते हैं। लंबे वक्त तक इस कारण Food Pipe में आई सूजन अल्सर की वजह भी बनती है। पेट का हिस्सा सांस नली में जाने से अस्थमा, निमोनिया और ENT संबंधी संक्रमण भी हो सकता है। वहीं एंडोस्कोपी से रोग की स्थिति का पता कर दवाओं से इलाज कराया जा सकता है। भोजन से आधा घंटा पहले दवा देते हैं ताकि भोजन तेजी से पेट से आगे चला जाए। इसके अलावा खानपान में परहेज और दिनचर्या में भी बदलाव की जरूरत है। खानपान में मीठी, खट्टी, तेलीय चीजों से परहेज करना इस दौरान जरूरी होता है। साथ ही भोजन करने के बाद लेटने से बचें। खाने के आधे घंटे बाद पानी पिएं। रात को सोने से 3 से 4 घंटे पहले भोजन कर लें। सोते समय सिरहाना ऊंचा रखें। इसमें नियमित हल्के व्यायाम करें। आंतें मजबूत होती हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।